एक विमान की कल्पना करें, इस दुनिया का नहीं, बल्कि प्राचीन ग्रंथों के पन्नों से। एक विमान जिसे pushpak vimaan के नाम से जाना जाता है, एक समय ये दस सिर वाले राक्षस राजा रावण के स्वामित्व में था। रावण की मृत्यु के बाद एक प्रश्न जो जिज्ञासु मन को गुदगुदाता है वह है, ये पौराणिक विमान अब कहाँ है? महाकाव्य रामायण के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि भगवान ram ने अयोध्या लौटने के लिए इसी विमान का उपयोग किया था, जिसके बाद ये गायब हो गया। कुछ का मानना है कि ये देवताओं के पास वापस चला गया, जबकि अन्य का मानना है कि यह पृथ्वी पर कहीं छिपा हुआ है और खोजे जाने की प्रतीक्षा कर रहा है। खेल की दुनिया में एथलीट अक्सर ऐसी पौराणिक कहानियों से प्रेरणा लेते हैं। मन की शक्ति, बाधाओं पर काबू पाने की ताकत, जीतने की इच्छा, ये रावण के विमान में समाहित गुण हैं, जो तकनीकी चमत्कार और शक्ति का प्रतीक है। इसलिए pushpak vimaan चाहे कहीं भी हो, इसकी कहानी प्रेरणा देती रहती है, हमें याद दिलाती है कि कुछ भी असंभव नहीं है। चाहे आप सीमाओं को पार करने वाले खेल प्रेमी हो या सितारों का पीछा करने वाले सपने देखने वाले हो, याद रखें, आपका विमान आपके भीतर है। इसे पकड़ो, इसे गले लगाओ और ऊंची उड़ान भरो।